Bihar में जाति आधारित गणना पर जल्द सुनवाई करने को लेकर गुरुवार को याचिका डाली गई थी। इस पर आज सुनवाई करते हुए पटना High Court ने राज्य सरकार को बड़ा झटका दे दिया है। जी हां, बता दें आपको कि Bihar के मुख्यमंत्री nitish Kumar को High Court ने एक बड़ा झटका दिया है। पटना High Court ने याचिका की मांग को खारिज कर दिया। इस याचिका के जरिए नीतीश सरकार ने High Court में जाति आधारित गणना पर जल्द सुनवाई का अनुरोध किया था। इसके बाद राज्य सरकार के तरफ से दाखिल किए गए इंटरलोक्यूटरी एप्लीकेशन पर कोर्ट ने 9 मई को सुनवाई की तारीख तय की थी। इसके बाद आज सरकार की मांग को खारिज कर दिया गया है। अब 3 जुलाई को इस पर सुनवाई होनी है। बता दें आपको कि जाति आधारित गणना को लेकर High Court ने रोक लगा दिया। High Court के जज ने कहा कि जाति आधारित गणना के पीछे जाति जनगणना हो रही है और ये कहते हुए इस पर अंतरिम रोक लगा दिया। अब इसको लेकर राज्य सरकार ने पीआईएल दाखिल किया कि भैया इस पर सुनवाई हो, तथ्य गलत तरीके से दिए गए हैं तो इस पर सुनवाई की जाए। 9 मई को तारीख तय किया गया था, आज इस पर सुनवाई होनी थी और High Court ने एक बड़ा झटका दिया है। दरअसल High Court ने पिछले गुरुवार 4 मई को जाति आधारित गणना पर तत्काल प्रभाव से रोक लगा दिया था। High Court ने कहा कि अब तक जो डेटा कलेक्ट किया गया है उसे नष्ट नहीं किया जाए। मामले पर कोर्ट ने अगली सुनवाई पहले 3 जुलाई को फिक्स की थी। 3 जुलाई को इस पर सुनवाई होनी थी, लेकिन सरकार की तरफ से ये अर्जी डाली गई, याचिका डाला गया कि इस पर जल्द सुनवाई की जाए। 9 मई को इस पर सुनवाई होनी थी और आज जब सुनवाई हुई तो Bihar सरकार को बड़ा झटका लगा है। दो दिन पहले Bihar सरकार की तरफ से एडवोकेटेड जनरल पीके शाही ने इस पर जल्द सुनवाई करने की गुहार लगाई थी। उन्होंने कहा था कि सुनवाई जल्द हो ताकि जाति गणना और आर्थिक सर्वेक्षण कराया जा सके। इसके बाद अब यदि अगर आज High Court जल्द सुनवाई के लिए तैयार होता है तो जाति गणना पर रोक के मामले पर सुनवाई 3 जुलाई से पहले हो सकती है। यह याचिका मुख्य न्यायाधीश के विनोद चंद्रन की अध्यक्षता वाली खंडपीठ में सुनवाई के लिए सूचीबद्ध थी। मालूम हो कि कोर्ट ने अपने अंतरिम आदेश से कहा था कि जाति आधारित सर्वे एक प्रकार का जनगणना है और जनगणना करने का अधिकार केवल केंद्र सरकार के पास है। राज्य सरकार के पास किसी भी प्रकार का जनगणना या गणना करने का अधिकार नहीं है। यही कहते हुए इस पर अंतरिम रोक लगाई गई थी और आज High Court में इसकी सुनवाई होनी थी। तो देखिए, सुनवाई हो चुका है। अब 3 जुलाई को ही सुनवाई होगी। एक बड़ा झटका लगा है Bihar सरकार को। 9 मई को जो सुनवाई होनी थी, इस पर ये कह दिया गया कि अब 3 जुलाई को ही मामले की सुनवाई होगी। खारिज कर दिया गया है मामले को, 3 जुलाई को ही इस पर सुनवाई होगी। बहरहाल इस खबर में इतना ही। बने रहे हमारे साथ और देखते रहे The India Top.